जय हिंद साथियों, आज सुबह की शुरुआत यानी कि संडे की शुरुआत बड़ी गुड न्यूज के साथ। चलिए देख लेते हैं आप लोगों के लिए ये बहुत बड़ी गुड न्यूज क्या है। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग के जो नए अध्यक्ष बने हैं भोपाल सिंह जी, इनकी दैनिक सवेरा से जो बातचीत हुई है उसके अंदर बड़ा खुलासा हुआ है। आगामी जो अपना अगस्त है उसके अंदर लगभग बीस हजार पदों की भर्ती प्रक्रिया जो है भाई शुरू होने जा रही है। इसके अंदर से जो PGT है, TGT है और पुलिस की भर्ती है, मुख्य रूप से इन भर्तियों को अगस्त के अंदर शुरू किया जा रहा है। इसके अलावा जो इसके अलावा बहुत सारे ऐसे पद हैं जो विज्ञापित पहले किए जा चुके हैं, लेकिन उनके लिए अभी आपका अगस्त के बाद शेड्यूल जो है लगातार कंटिन्यू चलता रहेगा। तो आगामी अगस्त से जो है आपकी परीक्षाएं शुरू होने जा रही हैं। सारी की सारी जानकारी को मैं आपको पढ़ के बता देता हूं। यहाँ पे दो पेजों के ऊपर पूरी की पूरी जानकारी रहेगी। इसके अलावा दूसरे पदों पर जो प्रदेश सरकार है उसके फैसले का अभी तक इंतजार नहीं आया है। सीईटी के द्वारा जो भर्तियां होनी है उनके बारे में भी हम यहाँ पे पूरी की पूरी बातचीत करेंगे। सीईटी के द्वारा जैसे अपनी GRAM SACHIV है, रेवेन्यू है, PATWARI है, कैनाल PATWARI है, इन सभी पदों के ऊपर अगर हम बात करें तो बहुत सारे पद ऐसे हैं जिनके अभी आप लोगों के इंतजार है काफी लंबे समय से। यानी कि आप देख रहे हैं GRAM SACHIV PATWARI की भर्ती 2011 से चली आ रही है, ठीक है, कांग्रेस के कार्यकाल से चली आ रही है, लेकिन आज तक पूरी नहीं हो पाई है। क्या अब की बार वो पूरी हो सकती है? तो इसके बारे में भी हम बातचीत करेंगे एक नेक्स्ट वीडियो के अंदर। तो देखो यहाँ पे आईटीआई के पदों के ऊपर भर्ती है और उनकी वेटिंग लिस्ट है, इसके बारे में भी हम पूरी की पूरी वीडियो के अंदर चर्चा करने वाले हैं। तो मैंने एक बार आप लोगों को हाईलाइट चीजें बता दी है कि हम इस वीडियो के अंदर क्या क्या डिस्कस करने वाले हैं। तो शुरुआत करते हैं आज की यहाँ से। कोरोना महामारी के चलते जैसा आप लोगों ने पता है लिखित परीक्षा का जो शेड्यूल है वो जारी नहीं हुआ है। लाखों बेरोजगार जो है भर्ती प्रक्रिया का इंतजार कर करके कर करके बहुत परेशान हो चुके हैं भाई, ठीक है। अब बहुत आपकी जितने भी इंतजार करने की सीमाएं थी लगभग वो हम समाप्त होने जा रही हैं। बीस हजार जो भर्ती पद प्रक्रिया है पदों के लिए, तो उसके बारे में कहा है जो भोपाल सिंह है उन्होंने दैनिक सवेरा से बातचीत की है। लाखों उम्मीदवार इन भर्तियों का इंतजार कर रहे हैं। आयोग की तरफ से पद विज्ञापित है, मांग, आवेदन मांगे गए हैं। कोरोना संक्रमण के चलते इन पदों की भर्ती प्रक्रिया इससे आगे नहीं बढ़ पाई थी। कई उम्मीदवार दैनिक सवेरा को फोन करके पूछ रहे थे विज्ञापित पदों पर अगली भर्ती प्रक्रिया कब शुरू होगी। इन्हीं से जुड़े सवालों के बारे में आयोग के अध्यक्ष आयोग के अध्यक्ष से बातचीत की। अध्यक्ष भोपाल सिंह ने बताया कि जो पद विज्ञापित हैं और उनमें दो प्रकार की कैटेगरी है। कुछ कैटेगरी में प्रदेश सरकार की तरफ से तय किए गए कॉमन एंट्रेंस टेस्ट की है, पात्रता जरूरी है, और तो कुछ कैटेगरी में इसकी जरूरत नहीं है। तो कौन से कैटेगरी के अंदर इसकी जरूरत नहीं है? जैसे TGT PGT है, इनके लिए आप लोगों को पता है एचटेट होता है, और एचटेट के लिए भी मैंने आपको स्पेशली वीडियो बना के बता दिया था भाई एचटेट की जो वैलिडिटी है वो अब लाइफ टाइम कर दी गई है। 2011 के बाद के जितने भी साथी थे, भावी अध्यापक गण हैं, तो उन सभी के लिए ये बहुत गुड न्यूज मैंने आप लोगों को दी थी चैनल के माध्यम से। और पुलिस की जो भर्ती प्रक्रिया होती है इसके लिए भी आप लोगों को सीईटी की जरूरत नहीं होती है। इसके बारे में आयोग के अध्यक्ष ने कहा है भाई जो अगस्त में PGT और TGT के पदों की भर्ती प्रक्रिया है वो भी साथ में ही शुरू होने जा रही है और साथ में पुलिस सिपाही के सब इंस्पेक्टरों के पदों की भर्ती में भी साथ में ही शुरू हो जाएगी। उन्होंने बताया कि PGT, TGT के लिए हरियाणा स्टेट एलिजिबिलिटी टेस्ट लिया जाता है जो इन पदों पर पात्रता तय करता है और इन पदों के लिए सीईटी टेस्ट की आवश्यकता नहीं होती। इन पदों के लिए पहले ही आवेदन किए जा चुके हैं, इनके लिए अब सिर्फ लिखित परीक्षा ली जानी है। लिखित परीक्षा का शेड्यूल जारी किया जाएगा। उन्होंने कहा है कि अगर कोरोना संक्रमण में कमी आई और प्रदेश सरकार की तरफ से परीक्षा आयोजित करने की हरी झंडी मिली तो आयोग अगस्त में यह शेड्यूल जारी कर देगा। अध्यक्ष जो भोपाल सिंह है उन्होंने जोर देकर कहा है कि सोशल डिस्टेंसिंग के मानदंड को अपनाते हुए सोशल डिस्टेंसिंग के मानदंड को अपनाते हुए आयोग परीक्षा लेने को तैयार है। उन्होंने कहा कि पुलिस के करीब सात हजार पदों की भर्ती प्रक्रिया का जो शेड्यूल है वो जारी कर दिया गया है। तो ये जो पुलिस की है सात हजार पदों की भर्ती प्रक्रिया का शेड्यूल जारी कर दिया जाएगा भाई अगस्त के अंदर ही, और आर्म पुलिस के पदों के ऊपर जो भर्ती प्रक्रिया है वो अगले सप्ताह से शुरू हो जाएगी। तो ये हमारा पहला फर्स्ट पेज था। सेकंड पेज की अगर हम बात करें, दूसरे पदों की अगर बात करें, प्रदेश सरकार के फैसले का इंतजार है भाई। भोपाल सिंह अध्यक्ष जो है उन्होंने बताया है कि पुलिस और शिक्षकों की भर्ती के अलावा जो ग्रुप सी के और ग्रुप डी के पदों की भर्ती प्रक्रिया है, पहले आयोग ने प्रदेश सरकार से पूछा कि इन पदों पर क्या कॉमन एंट्रेंस टेस्ट जो है सीईटी के बाद प्रक्रिया शुरू की जाए या बिना सीईटी के शुरू की जाए। तो प्रदेश सरकार जो है <clears throat> उसके मार्गदर्शन में के बाद ही GRAM SACHIV, रेवेन्यू PATWARI और कनाल PATWARI जैसे पदों की भर्ती प्रक्रिया शुरू की जाएगी। उन्होंने बताया कि आयोग इस पर विचार कर रहा है कि GRAM SACHIV, कनाल PATWARI और रेवेन्यू PATWARI जैसे पदों के लिए लिखित परीक्षा के लिए एक ही प्रश्न पत्र हो या अभी इस पर अंतिम फैसला होना बाकी है। तो इस तरह से जो भी अपडेट मिलेगी वो चैनल के माध्यम से मिल जाएगी। उसके बाद नेक्स्ट जो अपडेट है उसके बारे में देख लेते हैं। आईटीआई के पदों पर भर्ती और वेटिंग लिस्ट जारी करने में देरी क्यों हो रही है, तो इस पर बताया है आयोग के अध्यक्ष ने, भाई आईटीआई विभाग के अधिकतर पदों की भर्ती प्रक्रिया जो है अदालत से रोक लगी हुई है, इसलिए आयोग ने प्रक्रिया रोकी हुई है। हालांकि इनके लिए लिखित परीक्षा हो चुकी है। उन्होंने बताया कि इस तरह आर्ट एंड क्राफ्ट टीचर के पदों पर का अंतिम परिणाम घोषित करने पर रोक लगी हुई है। जेई सिविल इलेक्ट्रिकल जैसे पदों या क्लर्क पदों की अन्य वेटिंग लिस्ट के अनुसार विभागों का बंटवारा करने में देरी क्यों हो रही है। अध्यक्ष ने जवाब दिया कि आयोग का वेटिंग लिस्ट के उम्मीदवार को विभाग आवंटित करने से कोई संबंध नहीं है। उन्होंने साफ साफ कहा कि आयोग का काम अंतिम अंतिम परिणाम और वेटिंग लिस्ट सरकार को भेजना है। वेटिंग लिस्ट से किन उम्मीदवारों की नियुक्ति देनी है और किसको विभाग देने हैं, यह काम मुख्य सचिव कार्यालय का है। तो ये छोटी सी अपडेट थी। उम्मीद करता हूं वीडियो पसंद आई होगी। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए दोस्तों, ताकि आपको अगली अपडेट समय रहते मिल जाए। Thank you, have a good day.